नमस्कार मैं आसी स्पाटक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षपलस में UPPRPB में एक नया अपडेट और आया है टेंडर के बाद एक और नया टेंडर लेकिन ये टेंडर कहीं न कहीं एक राहत भरी टेंडर है अगर बात किया जाए इस टेंडर में तो यहाँ पर UPPRPB ने जैसे आपका हम बात करें UPSC ठीक है और UPSC जो आपके सिविल सर्विसेस है इनमें जो एक प्रोसीजर चलता है OTR का One Time Registration का जो प्रोसीजर है उसी according UPPRPB ने भी एक टेंडर निकाला है कि जो दो साल के लिए almost आपकी कोई ऐसी company जो इस प्रकार का OTR करें जो बच्चे के recruitment होते हैं पूरा overall जो recruitment होगा UPPRPB में चाहे वो constable हो चाहे कोई भी हो तो उसका एक single time registration हो जैसे आजकल UPSC वाले में देख रहे हैं कि बिना आप OTR किये form नहीं भर सकते हैं तो OTR basically क्या होता है UPSC ने भी OTR कर दिया UPSC ने भी कर दिया तो इसी प्रकार UPPRPB Board ने भी आपके OTR के लिए इस company या software की मांग की है कि जो एक DZ Locker से integrated भी हो क्योंकि आपका सत्यापन भी करना होता है चीजों का कि आप जो डेटा फिल कर रहे हैं तो उसका सत्यापन DZ Locker के थू हो सके तो कुछ मांदंड जो है उन company के लिए कि जो OTR के लिए वो software प्रोवाइड किये उन्होंने एक या अपना जो है tender निकाला है जिसमें आपके मांदंड दिये गए है दा बोला यहां पर देखेड़ डेबलॉब्ड और डेपलोई software must be supported by interested agency company for a period of two years agency company must be deploy and dedicated team in UPPRB permisses for period of two years DZ Locker integration के लिखबारे में बात करा गया है तो यहां पर साब साब बोला गया है यहां पर आप देखेंगे तो इसको for work one time registration OTR ठीके और यहां पर बोल भी दिया है जैसे union public service commission state public service commission engineering medical management में one time registration हो रहा है ऐसे ही police भरती board के लिए registration मतलब एक होगा single आपका एक OTR जो होता है यहां से OTR number generate होता है ठीके इस OTR number के थुरू आप कोई भी application form भर सकते हैं आपको बार बार अपना detail फिल करने की जरूरत नहीं होगी कि आप 10th, 12th, graduation सबका detail भरो जितना detail आप OTR में डाल दोगे वही जब भी आपका कोई form आएगा उस पर apply करोगे ठीके तो registration आपका उस form में होगा लेकिन उस OTR के थुरू आपका पूरा का पूरा data collect कर लिया जाता है बस यह फाइदा होता है तो उसके लिए भी इन्होंने एक tender निकाला है और तो जहने यह साबित हो चुका है कि जल्द ही आपकी जो vacancy है आपको निकाल दी जाएगी क्योंकि जैसे ही यह OTR का procedure स्टार्ट होगा OTR के लिए software इंका develop हो जाएगा वैसे ही समझ लिजिए कि vacancy का registration स्टार्ट हो जाएगा ठीक है तो पहले registration कराया जाएगा OTR का ठीक है पहले आपका कुछी दिन में हमको लग रहा है यह चीज तो बहुत जल्दी final हो जाएगी already क्योंकि कई भी भागों में चला है तो OTR वाला टेंडर इंका जल्दी final हो जाएगा और इन्हों ने OTR का registration भी जल्दी start कर देंगे यह आपको जान लेना है और जैसे ही registration स्टार्ट हो गया data collection स्टार्ट हो गया वैसे ही आपके notification आना स्टार्ट हो जाएंगे यह दिहान लखिएगा तो इस माह के अंत तक October माह के अंत तक और 15 November मतलब दिवाली से पहले पहले कहीं न कहीं आपको notification UPPRB के दो या तीन notification देखने को मिलेंगे यह दिहान लखिएगा सबसे पहला chance है constable और computer operator बाकी radio operator का exam यह तीन चीजे मैं बोल ला हूँ जो वो आपको कहीं ने कहीं इसकी सूचना है दिवाली से पहले आपको दे दी जाएंगे तो जो बच्चे तयारी कर रहे हैं एकदम अपनी तयारी में लगे रहे हैं चाहे वो computer operator हो चाहे radio operator हो जिनने भी परिक्षा प्लस टीम के साथ जुड़कर तयारी करना है वो परिक्षा प्लस टीम से जुड़ सकते हमारे यहां अभी offer में आपका एक वर्दी बैच चलाया जा रहा है इस वर्दी बैच में आप कोई भी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं मतलब जो common part हैं वो आपके पढ़ाया जाना है क्योंकि maximum का syllabus आपका सेम हो चाया चाहे वो हिंदी हो reasoning हो ठीके match हो यह सभी part आपके सेम होते तो वो part आपके जिन भी भी सेम है वो वर्दी बैच में चलाया जा रहा है अभी यह offer price में है आप 499 में वर्दी बैच से जुड़ सकते है इसमें पूरी video classes live हैं उसके बार से notes हैं और आपके sectional test series दिये जा रहा है बाकी जैसे ही कोई और information हमें प्राप्त होगी हम जरूर आपके समख चाहेंगे तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद